कर दोस्तों, सपनों को पाने के लिए समझदार नहीं, पागल बनना पड़ता है। पागल सा मेरा मतलब ये नहीं है कि पत्थर फेंकने पड़ते हैं, मगर दुनिया आपको पागल समझने लग जाएगी। क्यों समझने लग जाएगी? इसका एक कारण है कि कोई भी जॉब, कोई भी बिजनेस या कोई भी सब्जेक्ट में आप यदि मारतंड बनना चाहते हैं, कमांड आपका होना चाहिए, सर्वश्रेष्ठ बनना चाहते हैं, तो उसमें आपको बहुत ही जुनून के साथ लगना पड़ता है, पागलपन की हद तक उसमें काम करना पड़ता है और तभी आप सक्सेस होते हैं। ऐसी स्थिति में कुछ लोग जो आपके बहुत नजदीक होते हैं वो यही बातें करते हैं, आजकल वो ठेकेदारी के मामले में पागल हो रहा है, आजकल वो बिजनेस के मामले में पागल हो रहा है, पागलपन की हद तक काम करता है। आइए, आज एक दोस्त का कमेंट है, उन्होंने पूछा है कि दादाजी ठेकेदारी कौन कौन कर सकते हैं, Thekedar कौन कौन बन सकता है, civil contractor कौन बन सकता है और क्या क्या खासियत होनी चाहिए उस आदमी में। जी हाँ दोस्तों, मैंने ये सब इस सब्जेक्ट में शुरू से लेकर आखिर तक काम किया है। यानी मेरा कहने का मतलब है कि मैं उन्नीस सौ बयासी, एट्टी टू में खुद का ठेकेदार बन गया था, स्वयं ठेकेदार बन गया था। मगर मैंने जिस कंपनी में काम किया था वो कंपनी ए क्लास contractor थी और ए क्लास contractor के पास में उस समय काम करना बहुत ही गर्व की बात मानी जाती थी। और मैं 75 से उन्नीस सौ पिचानवे से, सॉरी, उन्नीस सौ पिचहत्तर से उस कंपनी में 82 तक काम किया, यानी लगभग 8 साल काम किया मैंने। और वो काम भी मैंने एकदम जैसे एक घर का मेंबर काम करता है या उस कंपनी का कोई विशेष वीआईपी पर्सन काम करता है, उसी तरीके से काम किया। देखिए, काम करने के दो तरीके होते हैं, एक आप पैसा कमाने के लिए काम करते हैं और दूसरा आप काम सीखने के लिए काम करते हैं। दोस्तों, मैं उस समय छोटी उम्र में था, मगर मेरा काम करने का नजरिया हमेशा से ही काम सीखने का रहा था और यही कारण रहा कि 8 साल उस कंपनी में काम करने के बाद में मैंने मेरा डी क्लास में रजिस्ट्रेशन करवा लिया PHED में। PHED का मतलब होता है public health and engineering department. कुछ लोग उसको वाटर वर्क्स बोलते हैं, कुछ लोग जलदाय विभाग बोलते हैं, कई स्टेट्स में और भी कोई नाम हो सकता है। अब बात करते हैं ठेकेदार कौन-कौन बन सकते हैं। देख लीजिए दोस्तों, इस बिजनेस की सबसे बड़ी खासियत एक ही है कि इसमें आपको किसी डिग्री की कोई जरूरत नहीं होती है।
आपका बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा होना कोई जरूरी नहीं है। ध्यान से सुन लीजिए, एक एक शब्द को ध्यान से सुन लीजिए। ये जो मैं बातें बता रहा हूं वो आपको कोई नहीं बताएगा, सब यही बताएंगे ठेकेदारी बहुत कलिष्ठ विषय है, इसमें आपको बहुत अच्छी डिग्री चाहिए, सिविल इंजीनियरिंग किया हुआ होना चाहिए और आपके पास बहुत पैसा होना चाहिए। दोस्तों, साधारण पढ़ा लिखा आदमी जो सब्जी का, घर की जो सब्जी खरीद के ला, लाता है उसका हिसाब किताब जोड़ना घटाना जानता है। जो घर में एक ईंट का ट्रक लाता है उस समय उसको ये पता होना चाहिए कि ईंट क्या भाव आ रही है, सस्ती कैसे मिलती हैं, कैसे नहीं मिलती हैं, और उनका कैलकुलेशन करना आना चाहिए। दस दिन यदि आप किसी लेबर से काम कराते हो तो उस लेबर के मान लीजिए पाँच सौ रुपये पर डे की सैलरी है या वेजेज है, तो उसको जोड़ना आना चाहिए कि इतने दिन काम किया है इसने और इतना पैसा बन गया है इसका। इतना सब आप जानते हैं तो इसके बाद बाद में आपको बातें और बहुत, बहुत जाननी होती हैं, मगर यदि ये बातें भी आप जानते हैं तो आप ठेकेदारी कर सकते हैं। ये मेरा तजुर्बा कहता है, मैं गारंटी के साथ कहता हूं। आपने, मैंने कुछ ऐसे ठेकेदार देखे हैं जो सिग्नेचर करते थे, दस्तखत करते थे, उस समय पूरा पेज चाहिए था उनको, आनंदी लाल ठेकेदार, सत्यनारायण शर्मा ठेकेदार, ऐसा लिखने में यानी उनके सिग्नेचर होते थे वो, और वो सिग्नेचर भी वो कम से कम एक मिनट लगाते थे उस सिग्नेचर को करने के लिए। और जो बाबू सिग्नेचर करवाता था वो झुंझला जाता था, झुंझला जाता था कि ठेकेदार जी क्या दस्तखत करते हो, ये छोटे बना लो इनको, सिग्नेचर ही तो करने हैं, इनिशियल करनी है आपको। <coughs> तो ऐसी स्थिति में आपको डिग्री की जरूरत नहीं होती है, पहली बात यह है। दूसरी बात, आपके पास बहुत पैसा होना कोई जरूरी नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं साहब, ठेकेदारी शुरू करने के लिए करोड़ों रुपए चाहिए, लाखों रुपए चाहिए, ये सामान चाहिए, वो सामान चाहिए। मैं आपको बताता हूं, जब मैंने ठेकेदारी की थी, शुरू की थी उन्नीस सौ बयासी में, एट्टी टू में, उस समय मैंने साढ़े सोलह हजार रुपये से शुरू की थी। अब आप अंदाज लगा लीजिए आज के टाइम वो साढ़े सोलह हजार रुपये कितना हो सकता है। दूसरी बात, मेरे पास ठेकेदारी शुरू करने के लिए न करनी थी, न हथौड़ा था, न कील थी, न घन था, यानी कहने का मतलब केवल और केवल मेरे पास में एक पेन जेब में था और कोई इंस्ट्रूमेंट मेरे पास में नहीं था। ध्यान से सुनिए, ये बातें आपको कोई नहीं बताएगा, सब यही बताएंगे मेरे पास बहुत कुछ था। मेरे पिताजी से मैंने दस हजार रुपये मांगे थे, उन्होंने ये कहते हुए मना कर दिया कि तेरे जैसी मेरे ग्यारह संतानें हैं टोटल।
यदि मैं दस दस हजार रुपये सभी को दूंगा तो बताओ मेरे कितना कर्जा हो जाएगा। इसका मतलब मैं आपको ये बताना नहीं चाहता हूं कि मेरे पिताजी ने मेरे साथ क्या किया। मैं ये बताना चाहता हूं कि आप ये कहते हो ना कि मेरे को सपोर्ट नहीं है किसी का। दोस्तों, सपना बड़ा होना चाहिए आपका। हाँ, मेरे पास एक बहुत बड़ी चीज थी और वो चीज भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। वो था मेरे पास मेरा अनुभव। मैंने एक एक क्लास contractor के यहाँ एज ए सुपरवाइजर साइट पे काम किया था, जिसमें मुझे ए टू जेड काम करना आ गया था। ए टू जेड काम करना कैसे आता है? ऐसे ही नहीं आता दोस्तों। ए टू जेड काम करना आने के लिए आपको ए टू जेड काम हाथ से करना पड़ता है। लेबर नहीं थी साइट पे, एक लेबर कम पड़ गया, सत्यनारायण शर्मा ठेकेदार जो आज आपके सामने खड़ा है, उसने मिक्सचर मशीन चलाई है, हथौड़े चलवाए हैं, खुद चलाए हैं, तगारियां डाली हैं, फावड़े से काम किया है। ऐसे करके आप प्रैक्टिकली काम करना सीखेंगे तो ये प्रैक्टिकल हो जाएगा आपका। और यही अनुभव होता है, यही एक्सपीरियंस होता है। जब एक मिस्त्री नहीं आया तो झुंझुनू, राजस्थान में एक झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट है, उसमें rseb Rajasthan state electricity board में काम चल रहा था। जो हमारा मिस्त्री था, उस मिस्त्री के कोई रिलेशन में कैजुअलिटी हो गई, वो पंद्रह दिन नहीं आ पाया। ऐसी स्थिति में आरसीसी ओवरहेड टैंक, जो बहुत ही कलिष्ठ विषय होता है, बहुत ही ट्रिपिकल काम होता है, उस काम की कॉलम शुरू से लेकर फाउंडेशन डालने के बाद से लेकर के स्टेजिंग, पंद्रह मीटर की स्टेजिंग होती है, पचास फीट की, वो स्टेजिंग विद ब्रेसिंग मैंने की थी। टोटल उसका शटरिंग का काम, टोटल सरिया बांधना, टोटल काम करना, कंक्रीट करवाना करना, सावलिंग करना, ये सारा काम मैंने किया था। और यहीं से मेरे जुनून जाग गया। मैं समझ गया कि I can do, मैं कर सकता हूं, मैं ठेकेदारी क्यों नहीं करता, करनी चाहिए मुझे ठेकेदारी। और इसके लिए मैंने केवल और केवल ढाई साल तक मेरी जो सैलरी मिलती थी उस समय, उस सैलरी में से बचत की थी। अब आप पूछेंगे how to manage money, how to manage capital, ये कैपिटल का तरीका बता दिया मैंने आपको। आप भी यदि कहीं कोई सर्विस करते हैं और आपके मन में है, जुनून है आपको ठेकेदारी करने का, तो आप इस तरह अपनी सेविंग करके दो साल, ढाई साल, तीन साल पैसा बचा करके ठेकेदारी शुरू कर सकते हैं।
अब बात आती है कि एक्सपीरियंस के साथ में और क्या क्या चाहिए। ठेकेदारी करने के लिए आपको बहुत सी चीज़ें चाहिए, मगर वो चीज़ें आपको एक साथ नहीं चाहिए। ठेकेदारी एक ऐसा सब्जेक्ट है, एक ऐसा विषय है, ऐसा बिजनेस है जिस बिजनेस को आप छोटे से शुरू कर सकते हैं। छोटे से का मतलब है एक नालियां बनाने वाले, नगर परिषद की नगर पालिका में जो नालियां बनाई जाती हैं, घरों के आसपास जो नालियां होती हैं, आपके घर का पानी जो बाहर निकलता है वो नगर पालिका की नाली से जाकर जुड़ता है, तो उन नालियों को बनाने का ठेका भी ले सकते हैं आप। और उस ठेके को लेने के लिए आपके पास एक लाख रुपए का व्यवस्था हो आज के जमाने में, तो आप आराम से वो काम कर सकते हैं। अब बात आती है कि इस काम में पैसा कितना लगता है। देखिए, आप मान लीजिए, सपोज कीजिए आपने दो लाख रुपए का नाली निर्माण का काम लिया। अब दो लाख रुपए का नाली निर्माण का आपने काम लिया है तो रजिस्ट्रेशन आपका ऑलरेडी करवाया हुआ है, और नहीं करवाया हुआ तो रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए नगर पालिका में आप यदि रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, PWD, PHED या किसी भी डिपार्टमेंट में, मैं राजस्थान की बात कर रहा हूं, तो पचास हजार रुपये डी क्लास contractor यानी civil contractor बनने के लिए पचास हजार रुपये की सिक्योरिटी डिपॉजिट देनी पड़ती है। हजार, दो हजार, तीन हजार, पांच हजार रुपये और मान लीजिए आप फीस है और है, ये समझ लीजिए। अब ये पचपन हजार रुपये, साठ हजार रुपये का आपका टोटल खर्चा आता है आपके घूमने फिरने के और कागज डॉक्यूमेंट्स तैयार करवाने के लिए। अब साठ हजार रुपये आपने एक बार खर्च कर दिए तो पचास हजार रुपये की तो सिक्योरिटी डिपॉजिट लगती है, जिसको एफडीआर के थ्रू दे सकते हैं आप, एनएससी के थ्रू दे सकते हैं, और ये आपकी रकम होती है। तो इसको आप खर्चे में नहीं माने, ये तो आपका फिक्स्ड डिपॉजिट है जो आपकी पड़ी है, वो बढ़ती रहती है, उसकी इंटरेस्ट भी आपको ही मिलना है। हाँ, डिपार्टमेंट के पास में वो गिरवी रहती है, प्लेज रहती है। तो अब आप कितना खर्चा मानेंगे, पांच हजार रुपये, सात हजार रुपये, ये टोटल खर्चा हो गया आपका। अब बात आती है कि आप एक लाख रुपए, दो लाख रुपए, तीन लाख रुपए का काम लिया है आपने, और उस काम को शुरू करने के लिए आपको कितना पैसा चाहिए। जिस शहर के आप रहने वाले हैं, जिस गांव के आप रहने वाले हैं, वहां आपकी कोई इमेज होती है, और उस इमेज के पेटे आप पंद्रह बीस दिन के लिए उधार माल मंगवा सकते हैं। मान लीजिए आपने दो लाख रुपए का ड्रेन निर्माण का या नाली निर्माण का काम लिया है नगर पालिका का, तो वहां दो लाख रुपए का सामान आपको एक साथ नहीं लाना है, आपको पचास हजार रुपए का सामान लाके आप काम शुरू कर सकते हैं। और जब पचास हजार रुपए का मटेरियल काम में आ जाए तो आप रनिंग बिल के थ्रू पेमेंट ले सकते हैं, और बाद में जब आपका पेमेंट मिल जाता है, यानी चलते काम में ही आप रनिंग बिल और रनिंग बिल रनिंग बिल का पेमेंट लेने में आपको कोई बरस नहीं लगते हैं। यदि आपका काम सही है और समय पर अधिकारी ऑफिस में बैठते हैं तो आपका एक दो दिन में, तीन दिन में, एक दिन जेईएन एमबी भरने में लगा देता है, बिल बनाने में लगा देता है, दूसरे दिन आपका पास हो जाता है और तीसरे दिन आपका पेमेंट हो जाता है। और यदि आप ज़्यादा एक्टिव हैं तो सेम डे भी हो सकता है, मैंने करवाए हैं। तो ऐसी स्थिति में आपके पास फंड्स की अवेलेबिलिटी होती रहेगी, रनिंग बिल के हिसाब से आप पेमेंट करते जाइए और ला करके अपने लेबर को या अपने जो जिनसे आप मटेरियल लाए हैं वहाँ से आप पेमेंट चुकाते रहिए और आपको आगे आगे माल सामान मिलता रहेगा। अब बात आती है कि लेबर कहाँ से लाएं। देखिए दोस्तों, कुछ बच्चे मेरे पास, बच्चे का मतलब मेरा ये है, मैं अब seventy years, seventy one years old हो गया, तो 25 साल का लड़का भी मुझे तो बच्चा सा ही लगता है। तो जो यंगर्स हैं वो मेरे को पूछते हैं, सर लेबर की बहुत समस्या है। अच्छा बेटा ये बताओ कि आपके घर में यदि चेजे का काम चलता है, कंस्ट्रक्शन का काम चलता है, तो आपके पिताजी कहाँ से लाते हैं लेबर? शुरुआत की ठेकेदारी करने के लिए आपको दो चार पांच मजदूरों की, एक मिस्त्री की जरूरत होती है और इतना आप कहीं भी लोकल में रहते हैं वहां से अरेंज कर सकते हैं आराम से। समस्याएं वो नहीं है जो आप मानते हैं, समस्याएं वो हैं जिस जिन समस्याओं को आपने बहुत बड़ा मान लिया है। इन समस्याओं को बड़ी मत मानिए। पैसा कमाना आज के जमाने में बहुत आसान हो गया है। हमारे टाइम में कुछ लोग कहते हैं साहब आपके टाइम में बातें कुछ और थी। अरे भाई कुछ और नहीं थी। हमारे टाइम में आपको दो किलोमीटर से कहीं कोई चीज लानी पड़ती थी तो पैदल जाना पड़ता था, कोई टेलीफोन का साधन नहीं था, कोई कार्टेज का साधन नहीं था, या तो कंधे पर चक्के लाओ या ऊंट गाड़ी गधा गाड़ी, ऐसी व्यवस्थाएं होती थी और वो भी कहीं कहीं मिलती थी। ऐसी स्थिति में आजकल तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, आपको यही करना, हेलो धन्य सिंह ठेकेदार बोल रहा हूँ, हाँ बोलिए सर, ये ये सामान भिजवाना कितनी देर में पहुंच जाएगा, आधे घंटे में पहुंच जाएगा, ये लो। और हमारे समय में तो बहुत सारी बहुत सारी समस्याएं थी। अब आप कहते हो कि उस समय ठेकेदारों की कद्र हुआ करती थी। काफी लोग मेरे को ये कमेंट करते हैं कि सर आपके टाइम में ठेकेदारों की बहुत इज्जत होती थी, आजकल ठेकेदारों की कोई इज्जत नहीं होती। देखिए दोस्तों, मित्रों, बेटे लोगों, इज्जत आपको बनानी पड़ती है, आपकी इज्जत होती है, आपके काम की इज्जत होती है, आपकी इज्जत कम होती है, आपके वर्क की इज्जत ज्यादा होती है। जो अच्छे ठेकेदार होते थे उस समय उनकी अच्छी इज्जत होती थी, जो हल्के ठेकेदार होते थे अरे यार ऐसे ही है, जाने दो जाने दो, ये सब होता था, हमेशा से होता है, आज से ही नहीं है। तो ऐसी स्थिति में ये सारी बातें आपको फेस करनी पड़ती हैं। वीडियो पसंद आता है लाइक शेयर और कमेंट करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।